दोस्तों, आज 11 अगस्त 2022 को ग्रीव्स कॉटन लिमिटेड के क्वार्टर वन के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। तो चलिए हम लोग इस रिजल्ट को देखते हैं। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट और यहाँ सारे फिगर करोड़ में बताए गए हैं except earning per share. Q one में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 660 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 621 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये दो सौ उनतीस करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 188% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 6% बढ़ा है। Q1 में टोटल इनकम 670 करोड़ 73 लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में 630 करोड़ 46 लाख था और प्रीवियस Q1 में 232 करोड़ 12 लाख था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक सौ नवासी परसेंट की बढ़त है और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये 6% बढ़ा है। Q1 में profit before tax and before exceptional item 28 crore सत्तावन लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 33 करोड़ 16 लाख था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये लॉस बिफोर टैक्स 29 करोड़ 24 लाख था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो कई गुना बढ़त हुई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग 14% गिरा है। Q1 में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 15 करोड़ चौरानवे लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 16 करोड़ इकहत्तर लाख था और प्रीवियस ईयर के Q1 में नेट लॉस 22 करोड़ 48 लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो कई गुना बढ़त हुई है, लेकिन अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 4.6% गिरा है। Q1 में अर्निंग पर शेयर उनहत्तर पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये बहत्तर पैसे था और प्रीवियस ईयर के Q1 में लॉस पर शेयर संतानवे पैसे था। तो EPS में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो कई गुना बढ़त हुई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 4.7% गिरा है। Q1 में एबिटा का मार्जिन 6% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 7% के आसपास था और प्रीवियस Q1 में ये एबिटा का मार्जिन माइनस सात परसेंट था। तो एबिटा के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो बहुत ज़्यादा बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें 1% की गिरावट है। आप इसे स्टेबल ही समझिए। तो दोस्तों, इस कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर ग्रोथ हुआ है, लेकिन इस कंपनी के पैट और ईपीएस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बहुत ज़्यादा ग्रोथ है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें थोड़ी सी गिरावट है। और अगर हम लोग इसके मार्जिन को देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इसमें अच्छी खासी बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी ये मुझे स्टेबल ही नज़र आ रहा है। तो मुझे इस कंपनी का रिजल्ट अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अब आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।